स्टार्ट विद दी नेम ऑफ अल्ला हुई इस जी मोस्ट मेनिफिशेंट और मोस्ट मर्शिकूल देयर स्टूडेंट्स अस्सेराम वालेकूम आज की इस वीडियो में हम एक्सराइज 6.2 के कोस्टेन नमबर 2 से स्टार्ट करेंगे कोस्टेन 3 है आपके पास if a n-3 is equal to 2n-5 a n-3 दिया क्या है find the n-th term of the sequence आपने sequence की n-th term find करने है ठीक है तो n-th term किस तरह से find करेंगे first of all आप वो write करें जो आपको given है आपको given है a n-5 is equal to a n-3 is equal to 2n-5 ठीक है अब आपने find क्या करने है n-th term find करनी है ठीक है तो आपने क्या करने है n की जगा replace कर देने n प्लस 3 को ठीक है n की जगा क्या replace करेंगे n प्लस 3 ठीक है replace n by n प्लस 3 n की जगा n प्लस 3 रिप्लेस कर दें तो यह बनेगा n sorry a n प्लस 3 और यह साथ माइनस 3 है ठीक है इस इकोल टो 2 n की जगा रिप्लस 3 माइनस 5 ठीक हो गया अब यह multiply करना है simple 3 3 से cancel हो जाएगा और यहां रह जाएगा आपके पास a n is equal to 2 n ठीक है प्लस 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 2 3 जा 6 और यह माइनस 5 ठीक है 6 में से 5 माइनस करेंगे तो आपके पास रह जाएगा प्लस 1 यह हो गई आपकी n ठीक हो गया simple आपने n की जगा जो है n प्लस 3 को रिप्लेस कर देना और आपके पास n ठीक हो जाएगी ना हम मूफ करते हैं को से नमबर 3 की तरफ प्लस 2 आपके पास इफ फिफ्ट टर्म आफ एन एपी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन ठीक है इसे अर्थमेटिक प्रोग्रेशन बोल दें आपने इसकी ट्वैल्थ टर्म बतानी है ठीक है तो क्वेशन नमबर 1 में हम इस तरह की क्वेशन कर चुके थे हम इसको इसकी जर्नल फॉर्म में लेके जाते हैं किस तरह से लिखेंगे एफ फाइफ को लिखना था आपने एवन प्लस 5 होगा तो यहां पे 4D ठीक है A1 प्लस 4D is equal to 16 A5 की जगा यह चीज़ आ गई A1 प्लस 4D इसी तरह A20 को करेंगे तो यह बनेंगा A1 प्लस यहां पे 20 है तो यहां पे एक कमाना होता था 19D is equal to 46 यह हो गई आपकी equation number 1 और इसे name देर equation 2 का 2 मेंसे 1 माइलस करेंगे एक चीज़ equal है आपको पास coefficients A1 के coefficient equal है तो सब्ट्रक्ट करें यहां से आपके पास D की value आ जाएगी तो आपने यह सारा procedure किया क्योंकि आपको पता है A1 और D की value आपको पता होगी तो आप कोई भी term जो है easily find कर सकते हैं अब हम इन दो जो हमें terms दीगी है इन दो से हम D की value find करेंगे ठीक है और हमारे पास जो है easy डी 12 term हो जाएगी ठीक है A1 की और D की value find करेंगे अब equation 2 में से equation 1 minus करेंगे equation 2 ऊपर आ जाएगी A1 plus 19 D is equal to 46 और equation 2 आ जाएगी नीचे A1 plus 40 plus 16 minus करने से natural terms के sign change हो जाएगे यहाँ पे plus था तो minus plus minus हो गया plus था यह भी minus हो गया ठीक है minus करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा 46 में 16 minus करेंगे तो 30 और A1 A1 से cancel हो जाएगा ठीक है 15D 15 इस साइट पर आकर डिवाइड हो जाएगा 15 बहुत साइट से डिवाइड कर दें यहाँ पे इस साइट पर आजएगा D is equal to 2 ठीक है 15 तो जा क्या होता है 30 D की value आ गई अब आपने equation 1 या 2 में जहां मर्जी आप D की value पुट करें वहां से A1 की value आ जाएगी पुट D 2 in equation 1 में equation 1 में put किया ठीक है A1 प्लस 4D था यहां पे D की value पुट कर दे 2 is equal to 16 A1 प्लस 4 टू जा 8 is equal to 16 8 equal के side पे आके minus को हो जाएगा 16 में से 8 minus करेंगे तो 8 आ जाएगा ठीक हो गया अब आपको D की value मिल गई है A1 की तो आप कोई भी term find कर सकते हैं आपने find कौन सी करनी थी question में given था A12 find करें आप ठीक है तो A12 को आप लिख सकते हैं A12 is equal to A1 plus 11 D is equal to A1 की value 8 plus 11 D की value कि आप उट करेंगे 2 11 2 से 22 ठीक है 8 plus 22 किता हो जाएगा 30 तो A12 जो है यहां से 30 आ जाएगा बहुत इसी से parts सारे parts एक ही pattern से होगी ठीक है question number 4 है आपके पास find the 13th term of sequence यह sequence यह है आपने इसकी 13th term find करनी है ठीक है अब आपको पता है first term A1 के equal होती है ठीक है first of all आप given sequence लिखने x12-x3-2x अब आपने 13th term find करनी है ठीक है तो वह किस तरह से find करेंगे आप आपको पता है first term a1 की equal होती है तो a1 है यहाँ पर x ठीक है a1 क्या है x की equal और d किस तरह से find करते हैं हम second term में से first वाली को minus करते हैं तो हमारा पस d आजाते है ठीक है तो यहाँ फिस तरह से बनेगा 2 minus 1 minus x second term कुन सी है 1 second में से first वाली term को minus करते हैं आप इस तरह से भी कर सकते हैं मैंनस एक्स माइनस टू बाल Kait वाली में से 1 तो एक्स मैदस करेंगे मतलब आप जो मरजी ले सकते हैं यह डिक है कि प्युक्ति अपनी मरजी से सी प्रोग्रेशन है तो उसमें आपको पता है इसी difference जो होता है same आ रहा होता है अब आपने a1 भी आपको पता चल गया है d भी आपको पता चल गया है जब a1 और d पता होते हैं तो आप कोई भी term easily find कर सकते हैं ठीक है अब आपने find करनी थी a13 a13 को हम लिख सकते है a1 plus 12 d ठीक है यहां पर 13 है तो यहां पर 12 आएगा a1 तो सब के साथ आ रहा होते है a1 की value क्या है x यहां आप x पूट करने plus 12 d की value 1 minus x ठीक है simple multiply करना है अब आपने a13 is equal to x plus 12 1 जा 12 plus minus minus 12 multiply होगा x से तो क्या आजएगा 12 x तो यहां से a13 क्या आजएगा आपके पास 12 1 यहां आप x का question क्या है 1 minus 12 1 minus 12 किता हो जाएगा minus 11 x ठीक हो गया now question number 5 है आपके पास find the 18th term of the ap arithmetic progression की 18th term find करनी है if its 6th term is 19 6 term है इसके आपके पास 19 and the 9th term is 31 मतलब a6 आपको दिया गया है 6 find 13 terms 6 term जो है आपको 19 दिया गया है और 9th term a9 is equal to 31 दिया गया है और आपने a6 find करनी है ठीक है तो आप इसको उस तरह से लिखेंगे a1 plus 5d is equal to 19 ठीक है और इससे क्या लिख सकते है a1 plus 8d is equal to 31 ठीक है ये question 1 हो गई ये आपके पास equation 2 2 में से 1 माइनस करेंगे यहां से a1 और a or d की value find करके और a6 को आप लिखेंगे a1 plus 5d आपने find करनी थी 18th term 18 ठीक है तो लिखेंगे a1 plus 17d तो a और d की values find करने के बाद आप यहां put कर देंगे यह है आपके question number 3 की तरह बिल्कुल ठीक है यहां से पहले आप d की value find करेंगे d की value को किसी भी question में 1 में यह 2 में put कर लें वहां से a1 की value आजाएगी then आपने क्या करना है इसको इस form में convert करेंगे ठीक है और यहां पर values put कर देंगे I hope कि यह question आपको अच्छे से समझ आ गया होंगे और आप question number 5 अब आप खुद कर सकते हैं फिर भी अगर कोई बात समझ रहा है तो आप comment section में पूछ सकते हैं और अगर कोई mistake होगी हो तो उसके लिए sorry and thank you so much आपर आपिज आपिए आपिए आपिए